ग्नानवापी विवाद पर आरेसेस ना सरसंग चु आलक मोहन भागवत नू एक मोटू निवेदन सामय आवियो छे। कोई धर्म औन्य धर्मना विरुथमाँ छे एउण नं मानवू। झयारे कोई ना मन मनमा कोई शंका होई तो समस्या सर जाय चु पأن ए समस्यानों साम्सा में बेसी ने सहमाती थी रस्तो काडवो जुए। जो के दरेक वार सहमाती थी रस्तो ना पन निगली शके। त्यारे कोट मां जवू पड़ेच्वे आने जो कोट मां जईये तो पची कोट जनीने आपे तेरे मानवो जुए कोट ना नीने पर प्रप्रश्ण न उठावो जुए तेव पड़ मुहन बागवते पुता अनिविदन मां कहुँच्छ ज्यानवापी का मुद्दा चल रहा है अब ऐसे मुद्दे है एक इतियास तो है उसको अंबदल नहीं सकते वो इतियास हमने नहीं बनाया ना आज के अपने आपको हिंदू कहलाने वालों ने बनाया ना आज के मुसल्मानों ने बनाया उस समय घटा इसलाम बाहर से आया आकर में भारत की स्वतन्रता चाहने वाले व्यक्तियों का मौनोधहिर एक खच्चे करने के लिए देवस्थान तोड़े गए है हज्जारों है हिंदु समाज का विशेश ध्यान जिन पर है विशेश रद्दा जिन के बारे में ऐसे कुछ है उसके बारे में मामले उठते हैं अब इसका विचार क्या करना ये मुसल्मानों के विरुद्धर ही सोचता है हिंदु अज के मुसल्मानों के उस समय पूर्वज भी हिंदु थे उन सब को स्वतंत्रता से चिरकाल तक वंजित रखने के लिए उनका मनोधहिरिया दबाने के लिए किया गया इसलिए हिंदू को लगता है कि इसका पुनर्धार होना चाहिए हम तो कुछ नहीं कहते हमने नव नॉवंबर को कह दिया कि एक राम जन्व में का अंदोलन था जिसमें हम अपने प्रकृती के विरुद्ध किसी आईती आसिक कारण से उस समय की परिस्थिति में सम्मिलित हुए हमने उस काम को पूरा किया अब हमको कोई अंदोलन वगरे करना नहीं है लेकिन इशूज अगर मन में हैं तो कुछ उठते हैं यह किसी से विरुद्ध मानना नहीं चाहिए मुसलमानों ने तो नहीं मानना चाहिए हिंदों ने भी यह नहीं करना चाहिए अच्छे बात है ऐसा कुछ है आपस में मिल बैटकर सहमती से कोई रास्ता निकाले लेकिन हर बार नहीं निकल सकता इसमें कोर्ट में जाते हैं जाते हैं तो फिर कोट जो निर्णे देगा उसको मानना चाहिए अपनी समिधान सम्मत न्याए ववस्था को पवित्र सर्वस्रेष्ठ मानकर उसके निर्णे हमको पालन करने चाहिए उनके निर्णे ओपर प्रश्ण जिन्न नहीं लगाना चाहिए और ठीक है प्रतिकात्मक कुछ हमारी वीचे श्रद्धाती है इसे स्थान नों के बारे में हमने का लेकिन रोज एक मामला निकालना नहीं यह यह भी नहीं करना चाहिए हमको जगड़ा क्यों बढ़ाना है ज्ञानवापी के बारे में हमारी कुछ रद्धाय है परंपरा से चलती आई हम कर रहे है ठीक है परूंतु हर मस्जिद में श्यूलिंग क्यों देखना है वह भी एक पूजा है ठीक है बाहर से आई है लेकिन जिनोंने अपना ही है वो मुसल्मान वो बाहर से संबंदनी सबकी मान्यता और सबके प्रति प्रवीत्रता के भावना है कि परंदु पूजा वहां की होने के बाद भी वह उशज वो हमारे प्राचीन सनातन कल से चलते आवे रुशी मुनी राजा क्षत्रियों के पूरुवज है